राम राम दोस्तों, आज है हमारा 90 डेज ब्रह्मचर्य एंड स्पिरिचुअल चैलेंज का डे नंबर 14। अगर आप भी ब्रह्मचर्य का पालन करते हो तो आपको यह बात हमेशा याद रखनी है कि आपको सुबह जल्दी उठकर मेडिटेशन प्राणायाम करना है, क्योंकि आप दिन भर में जो भी काम करते हो, जिन लोगों से भी आप मिलते हो, जिन दोस्तों से भी आप मिलते हो, वो आपसे वासना विषय बातें करते हैं, वो विषय से आप भटक ना जाओ। इसीलिए मेडिटेशन करने से आपका दिमाग हमेशा फोकस रहता है और ये बातें आपको तंग नहीं करती, वासना आपको सताती नहीं है। मेडिटेशन की उच्च स्तर अवस्था दोस्तों बहुत ही ज़्यादा अद्भुतीय अनुभूति का अनुभव है, जहां मन की चंचलता और आध्यात्मिक विकल्पों का अभाव होता है। इस स्थिति में आप स्वयं को पूर्णतया प्रसन्नता और शांति में महसूस करते हैं, जिसे समाधि भी कहा जाता है। यह आपका अंतर्मन एक अद्वितीय अवस्था में स्थित होता है, जिसमें आप अपनी अस्तित्व की असीमितता का अनुभव करते हैं। मेडिटेशन के बाद हमें प्राणायाम का अभ्यास करना है। प्राणायाम बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। प्राणायाम एक ऐसी प्रक्रिया है जो हमें स्वस्थ और संतुलित जीवन जीने के लिए मदद करती है। इसमें विभिन्न प्रकार की श्वास विधाओं का अभ्यास किया जाता है, जिससे शरीर और मन की स्थिति में संतुलन बना रहता है। प्राणायाम द्वारा शरीर की प्राणिक ऊर्जा को बढ़ावा मिलता है, जिससे ब्रह्मचर्य पालन में भी हमें सहायता मिलती है, जिससे शारीरिक भी, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य में सुधार होता है। यह जीवन शैली में संतुलन, शांति और उत्तेजना को स्थापित करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार है।
तो अभी हम जा रहे हैं घर पर और एक चीज़ बताना चाहूँगा, इफ़ अगर ब्रह्मचर्य का पालन कर रहे हो या कोई भी चीज़ फॉलो कर रहे हो लाइफ में, तुमसे सुबह तब तक नहीं उठा जाएगा जब तक तुम्हारे सामने कोई गोल ही नहीं रहेगा। गोल होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एम होना बहुत ज़्यादा आईएमपी है। इफ़ तुम्हारे सामने कोई एम ही नहीं है तो तुम किस वजह से उठने वाले हो सुबह? तुम्हारे पास कारण ही क्या है उठने के लिए? तुम्हें पता है कि मेरे पास है ही नहीं कुछ, तो ऐसे पड़े रहो, सोते रहो। जब तक तुम अपना गोल डिसाइड नहीं करते हो तब तक तुमसे कुछ भी नहीं होने वाला, कुछ भी तुम्हारा Daily Routine कंप्लीट नहीं होगा, ना ही तुम्हारा डिसिप्लिन तुम अच्छे से फॉलो कर पाओगे। तो लाइफ में एम होना बहुत ज़्यादा आईएमपी है, लाइफ में गोल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उसी से तुम मोटिवेट होगे और तभी तुम चीज़ें ठीक से कर पाओगे। अभी हम यहाँ पर आ रहे थे और पुलिस भर्ती के, जो पुलिस भर्ती के लिए सिलेक्शन चाहिए उनको, वो रनिंग के लिए आए थे और उन्हें यहाँ पर दौड़ा रहे थे और वो उनके मुंह से दिख रहा था कि भाई क्या ही मोटिवेशन नहीं है उनके अंदर, फिर वो क्या ही होने वाला है। वो तो फिर ऐसा है कि उनके माता पिताजी का वो पैसा बर्बाद कर रहे हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट लगाकर, रनिंग इंस्टीट्यूट लगाकर, ये सारी चीज़ कर कर। तो कोई भी चीज़ अगर फॉलो करनी है अच्छे से तो गोल होना बहुत ज़्यादा आईएमपी है एंड उस गोल के प्रति ईमानदार वफादार होना बहुत ज़्यादा आईएमपी है।
उस गोल के प्रति ईमानदार होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए अगर तुम्हारे पास कोई गोल नहीं है तो ना ही तुम रात को ठीक से सोने वाले हो और ना ही सुबह तुमसे उठा जाएगा। तो गोल बनाओ, डिसाइड करो कि लाइफ में क्या करना है, मुझे मेरे लाइफ से क्या चाहिए, एंड then फिर उसके लिए वर्क करो, हार्ड वर्क करो। नीम के पत्ते को कई लोगों को प्रॉब्लम थी कि कैसे खाना है। देखो ये जो तीन पत्ते मैंने लिए हैं तो इनके ऊपर का जो हिस्सा है उसे तोड़ना है इस तरह से, एंड नीचे का हिस्सा तोड़ना है इस तरह से, एंड इनको खाना है। कौन से भी पेड़ की लीफ जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एज अ आयुर्वेदा, आयुर्वेदा के हिसाब से जो इम्पोर्टेंट ट्री है, किसी भी ट्री के अगर पत्ते खाना है तो ऊपर के साइड तोड़ लेना है एंड नीचे के साइड तोड़ लेना है, क्योंकि ज़्यादातर जो बीमारियां रहती है वो ऊपर एंड नीचे इनसे ही होती है। सो, आपको ध्यान रखना है कि किसी की किसी भी एक ऐसे जो जड़ी बूटी या किसी भी पेड़ की अगर आपको ये खाना है तो नीचे की नीचे का हिस्सा एंड ऊपर का हिस्सा इन्हें तोड़ लेना है एंड then फिर इनको कंज्यूम करना है।
आपको डेली अगर हो सके आपके पास थोड़ा टाइम हो तो आपको भगवान जी के मंदिर जाना है।
श्री रामचंद्र कृपालु भजु मन हरन भव भय दारुणं नव कंजलोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुण कंदर्प गणित अमित छवि नव नील निरंद सुंदर पटपीत मानहु तंडित रुचि सुचि नौमि जनक सुतावर। भज।
मंदिर से घर आकर हम लिखते हैं डायरी, जिसमें हमें लिखना है जीवन की अनंतता में जहाँ मैं हूँ सब पूर्ण, संपूर्ण और पूर्ण है। मैं एक ऐसी शक्ति में विश्वास रखता हूँ जो मुझसे बहुत अधिक है और हर पल मुझ में प्रभावित होती है। मैं अपने अंदर की ज्ञान को खोलता हूँ, जानता हूँ कि इस ब्रह्मांड में केवल एक ही बुद्धिमत्ता है। इस एक बुद्धिमत्ता से सभी उत्तर, सभी समाधान, सभी चिकित्सा, सभी नई रचनाएं आती है। मैं इस शक्ति और बुद्धिमत्ता पर भरोसा करता हूँ, जानता हूँ कि मुझे जो जानना है वह मेरे सामने प्रकट होता है और जो भी मुझे चाहिए वह सही समय, स्थान और क्रम से मुझे तक पहुँचता है। मेरी दुनिया में सब कुछ अच्छा है। फिर मैं मेरे YouTube चैनल के वीडियो के लिए एक स्क्रिप्ट राइटिंग करता हूँ। उसके बाद हम नाश्ते में दूध ग्रहण करते हैं जिसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स होते हैं। आप भी नाश्ता सुबह कर सकते हो जिससे आपके शरीर में एनर्जी बनी हुई रहेगी।
फिर उसके बाद हम भोजन ग्रहण करते हैं। भोजन ग्रहण हो जाने के बाद हमारा टाइम होता है पढ़ाई का। हमारी एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा पास है, इसलिए हमने पाश्चात्य तत्वज्ञान की पढ़ाई की, जिसमें मैंने पढ़ा रेने डेकार्ट, जो मेरा फेवरेट भी है वेस्टर्न Philosophy में। वो एक महान फ्रेंच दार्शनिक थे, जिन्होंने सत्रहवीं सदी में विवेकवाद की पहली प्रमुख धारा बनाई। उन्होंने मैं सोचता हूँ इसीलिए मैं हूँ, कॉन्गिटो इर्गो सम, इस वाक्य के माध्यम से अपने विचारों की निरंतरता और व्यक्तित्व के अस्तित्व को साबित किया। उनकी प्रमुख दार्शनिक प्रस्तावना भौतिक शास्त्र और ज्ञानवाद के क्षेत्र में थी। उन्होंने विवेकवाद में तथा विज्ञान में शुरुआती नियमों और सिद्धांतों का विकास किया। उन्होंने विश्वास किया कि विचार और तर्क के माध्यम से ही सत्य का पता लगाया जा सकता है। इसके बाद हमने वीडियो एडिटिंग की और वीडियो एडिटिंग करते करते मेरे मन में एक ख्याल आया, एक थॉट आया। देखो, हम एक हवर में किसी भी पुस्तक की 25 पेजेस पढ़ सकते हैं ऑन एन एवरेज। एक पुस्तक में 200 से 300 पेजेस होते हैं। तो अगर हम डेली वन आवर निकाल कर भी किताब पढ़े तो आठ दिनों में कोई भी पुस्तक आप आराम से ख़त्म कर सकते हो। एक महीने में हमें कम से कम दो या तीन पुस्तकें पढ़नी है दोस्तों, पढ़कर उन्हें ख़त्म करनी है। हम उन्हें बड़ी आसानी से ख़त्म कर सकते हैं, इसलिए पुस्तक पढ़ना शुरू करो। फिर पढ़ाई और एडिटिंग हो जाने के बाद साढ़े छः बजे हमने की साधना। फिर साढ़े सात बजे और आठ बजे के बीच में हम भोजन ग्रहण करेंगे। फिर उसके बाद हम थोड़ा सा बैठेंगे, उसके बाद हम वॉकिंग के लिए जाएंगे एंड रात को वहाँ से आने के बाद हमने किया त्राटक मेडिटेशन। त्राटक मेडिटेशन कैसे करना है, उसके लिए विधि क्या है, ये सारी चीज़ें मैं एक वीडियो में बताने वाला हूँ। वो वीडियो मैं जल्द ही अपलोड करने वाला हूँ। अगर आपको आज का vlog मेरा पसंद आया तो मेरे इस vlog को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर ऑन करें। और अगर आप हमारे इस 90 डेज ब्रह्मचर्य चैलेंज में नए हो तो हमारे इस चैलेंज का एक हिस्सा लीजिए। हरिओम तत्सत।